नमस्ते दोस्तों, द बॉक्स स्पोर्ट्स क्लब पर आपका स्वागत है। Cricket एक ऐसा खेल है जो भारत के भीतर देश को जोड़ता है। अगर इसे टीवी पर नहीं देखा जा रहा है तो इसे पूरे देश में खेला जा रहा है। ऐसे अन्य खेल हैं जिन्होंने भारत के चारों ओर लोकप्रियता हासिल की है। बास्केटबॉल, फुटबॉल और कुश्ती, तीन नाम, लेकिन गहराई से Cricket अभी भी वह धर्म है जो भारत के दिल में है। इस खेल की शुरुआत कैसे हुई और भारत में इस खेल के लिए इस हद तक दीवानगी कैसे बढ़ी, ये जानने के लिए चलते हैं सन 1721 में। 1721 में खेले गए पहले Cricket मैच के साथ British 1700 के दशक की शुरुआत में भारत में Cricket लाए। 1848 में बॉम्बे में पारसी समुदाय ने ओरिएंटल Cricket Club का गठन किया, जो भारतीयों द्वारा स्थापित किया जाने वाला पहला Cricket Club था। धीमी शुरुआत के बाद यूरोपियन लोगों ने अंततः पारसियों को 1877 में एक मैच खेलने के लिए आमंत्रण किया। 1912 तक बंबई के पारसी, सिख, हिंदू और मुसलमानों ने हर साल यूरोपीय लोगों के साथ एक चतुर्भुज टूर्नामेंट खेला। 1900 की शुरुआत में कुछ भारतीय इंग्लैंड Cricket टीम के लिए खेलने गए। इनमें से कुछ जैसे रंजीत सिंह जी और के एस दिलीप सिंह जी को अंग्रेज़ों ने बहुत सराहा और उनके नाम रणजीत ट्रॉफी और दिलीप ट्रॉफी के लिए इस्तेमाल किए। भारत में दो प्रमुख प्रथम श्रेणी टूर्नामेंट 1911 में पटियाला के भूपेंद्र सिंह की कप्तानी वाली एक भारतीय टीम British द्वीप के अपने पहले आधिकारिक दौरे पर गई, लेकिन केवल इंग्लैंड की काउंटी टीम खेली, न कि इंग्लैंड Cricket टीम। भारत को 1926 में इंपीरियल Cricket Council में आमंत्रित किया गया था और 1932 में इंग्लैंड में Test खेलने वाले राष्ट्र के रूप में अपनी शुरुआत की, जिसका नेतृत्व सी के नायडू ने किया, जिसे उस समय सर्वश्रेष्ठ भारतीय बल्लेबाज माना जाता था। दोनों पक्षों के बीच एकमात्र Test मैच लंदन के Lord's में खेला गया। टीम इस समय अपने बल्लेबाजी में मजबूत नहीं थी और एक सौ अट्ठावन रन से हार गई। भारत ने वर्ष 1933 में अपनी पहली Test श्रृंखला की मेजबानी की। इंग्लैंड मेहमान टीम थी जिसने बॉम्बे और कलकत्ता में दो Test खेले। दर्शकों ने श्रृंखला 2-0 से जीती। 1930 और 40 के दशक में भारतीय टीम में सुधार जारी रहा, लेकिन इस अवधि के दौरान अंतर्राष्ट्रीय जीत हासिल नहीं की। 1940 के दशक की शुरुआत में द्वितीय विश्व युद्ध के कारण भारत ने कोई Test Cricket नहीं खेला। एक स्वतंत्र देश के रूप में टीम की पहली श्रृंखला उन्नीस के अंत में सर डोनाल्ड ब्रैडमैन की अजय, उस समय की ऑस्ट्रेलिया की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम को दिया गया नाम, के खिलाफ थी। यह भारत की पहली टेस्ट सीरीज भी थी जो इंग्लैंड के खिलाफ नहीं खेली गई थी। ऑस्ट्रेलिया ने पाँच मैचों की श्रृंखला चार शून्य से जीती, जिसमें ब्रैडमैन ने अपनी अंतिम ऑस्ट्रेलियाई गर्मियों में भारतीय गेंदबाजों को पीड़ा दी। भारत ने बाद में घर पर अपनी पहली टेस्ट सीरीज इंग्लैंड के खिलाफ नहीं, बल्कि 1948 में वेस्टइंडीज के खिलाफ खेली। वेस्टइंडीज ने पाँच टेस्ट सीरीज एक शून्य से जीती। उन्नीस सौ बावन में इंग्लैंड के भारतीय दौरे के दौरान भारतीय टीम के सदस्यों के साथ महारानी एलिजाबेथ द्वितीय उन्नीस सौ बावन में मद्रास में इंग्लैंड के खिलाफ अपने 24वें मैच में भारत ने अपनी पहली टेस्ट जीत दर्ज की। बाद में उसी वर्ष उन्होंने अपनी पहली टेस्ट श्रृंखला जीती, जो पाकिस्तान के खिलाफ थी। उन्होंने 1950 के दशक की शुरुआत में 1956 में न्यूजीलैंड के खिलाफ एक श्रृंखला जीती। साथ अपना सुधार जारी रखा। हालाँकि वे शेष दशक में फिर से नहीं जीत पाए और मजबूत ऑस्ट्रेलियाई और अंग्रेजी पक्षों से बुरी तरह हार गए। 24 अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को भारत टेस्ट में एक पारी से हार गया और इंग्लैंड द्वारा दिया गया केवल पाँच शून्य व्हाइट वॉश पूरा करने के लिए अगले दशक में भारत की प्रतिष्ठा एक ऐसी टीम के रूप में विकसित हुई जिसका घरेलू स्तर पर रिकॉर्ड मजबूत था। उन्होंने उन्नीस सौ इकसठ बासठ में घर पर इंग्लैंड के खिलाफ अपनी पहली टेस्ट श्रृंखला जीती और न्यूजीलैंड के खिलाफ एक घरेलू श्रृंखला भी जीती। वे पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ घरेलू श्रृंखला और इंग्लैंड के खिलाफ एक और श्रृंखला बनाने में सफल रहे। भारत ने 1967-68 में न्यूजीलैंड के खिलाफ उपमहाद्वीप के बाहर अपनी पहली श्रृंखला भी जीती। 1970 के दशक में भारत की गेंदबाजी की कुंजी भारतीय स्पिन चौकड़ी थी। Bishan Bedi, E A S Prasanna, B S Chandrasekhar और श्रीनिवास वेंकटराघवन इस अवधि में भारत के दो सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों सुनील गावस्कर और गुंडप्पा विश्वनाथ का उदय हुआ। भारतीय पिचों में स्पिन का समर्थन करने की प्रवृत्ति रही है और स्पिन चौकड़ी ने इसका फायदा उठाकर बल्लेबाजी लाइनअप के विरोध में पतन पैदा किया। ये खिलाड़ी 1971 में वेस्टइंडीज और इंग्लैंड में अजित वाडेकर की कप्तानी में लगातार सीरीज जीतने के लिए जिम्मेदार थे। गावस्कर ने वेस्टइंडीज श्रृंखला में सात सौ चौहत्तर रन बनाए, जबकि दिलीप सरदेसाई के 112 रन ने उनकी एक टेस्ट जीत में बड़ी भूमिका निभाई। एक दिवसीय Cricket और ICC Cricket विश्व कप की सफलता 1970 से लेकर 1985 तक।
1971 में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय Cricket के आगमन ने Cricket जगत में एक नया आयाम बनाया। हालाँकि भारत को इस समय एक दिवसीय मैचों में मजबूत नहीं माना जाता था और कप्तान गावस्कर जैसे बल्लेबाज बल्लेबाजी के प्रतिरक्षात्मक दृष्टिकोण के लिए जाने जाते थे। भारत ने एक दिवसीय मैचों में एक कमज़ोर टीम के रूप में शुरुआत की। विश्व कप के पहले दो संस्करणों में दूसरे दौर के लिए क्वालिफाई नहीं किया। गावस्कर ने 1975 में पहले विश्व कप में इंग्लैंड के खिलाफ एक सौ चौहत्तर गेंदों में नाबाद 36 रनों की कुख्यात पारी खेली। भारत ने तीन विकेट पर सिर्फ 132 रन बनाए और 202 रन से हार गया। इसके विपरीत भारत ने Test मैचों में एक मजबूत टीम को मैदान में उतारा और घर पर विशेष रूप से मजबूत था। भारत ने 1976 में पोर्ट ऑफ स्पेन में वेस्टइंडीज के खिलाफ तीसरे Test में एक तत्कालीन Test रिकॉर्ड बनाया, जब उन्होंने विश्वनाथ के 112 की बदौलत जीत के लिए 403 रनों का पीछा किया। नवंबर 1976 में टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ कानपुर में घोषित 9 विकेट पर 524 रन बनाकर एक और रिकॉर्ड स्थापित किया, जिसमें किसी भी बल्लेबाज ने शतक नहीं बनाया। छह अर्धशतक थे, जिसमें से सबसे अधिक 70 मोहिंदर अमरनाथ द्वारा बनाए गए थे। यह पारी Test Cricket में केवल आठवां उदाहरण था जहां सभी 11 बल्लेबाज दोहरे अंक तक पहुंचे। 1980 के दशक के दौरान भारत ने कलाई के मोहम्मद अजहरुद्दीन, दिलीप वेंगसरकर और ऑलराउंडर कपिल देव और रवि शास्त्री जैसे स्ट्रोक निर्माताओं के साथ अधिक आक्रामक दिमाग वाली बल्लेबाजी लाइनअप विकसित की। भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में Cricket विश्व कप जीता। एक मजबूत गेंदबाजी प्रदर्शन के कारण Lord's में फाइनल में पसंदीदा और दो बार के गत चैंपियन वेस्टइंडीज को हराया। इसके बावजूद टीम ने Test क्षेत्र में खराब प्रदर्शन किया, जिसमें बिना जीत के लगातार 28 Test मैच शामिल थे। उन्नीस सौ चौरासी में भारत ने एशिया कप जीता और 1985 में ऑस्ट्रेलिया में Cricket की विश्व चैंपियनशिप जीती। इसके अलावा भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर भारत एक कमज़ोर टीम बनी रही। 1986 में इंग्लैंड के खिलाफ भारत की Test सीरीज जीत अगले 19 वर्ष के लिए उपमहाद्वीप के बाहर भारत की आखिरी Test सीरीज जीत रही। 1980 के दशक ने गावस्कर और कपिल देव को अपने करियर के शिखर पर देखा। गावस्कर ने चौंतीस शतकों का Test रिकॉर्ड बनाया क्योंकि वह 10,000 रन के आंकड़े तक पहुंचने वाले पहले व्यक्ति बने।
कपिल देव बाद में Test Cricket में 434 विकेट लेकर सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने। इस अवधि को एक अस्थिर नेतृत्व द्वारा भी चिन्हित किया गया था, जिसमें गावस्कर और कपिल ने कई बार कप्तानी का आदान प्रदान किया था। अजीत लक्ष्मण वाडेकर एक भारतीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर थे, जो 1966 और 1974 के बीच भारतीय राष्ट्रीय टीम के लिए खेले। एक आक्रामक बल्लेबाज के रूप में वर्णित वाडेकर 1966 में अंतर्राष्ट्रीय Cricket में कदम रखने से पहले उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रथम श्रेणी में पदार्पण किया। उन्होंने तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी की और उन्हें बेहतरीन स्लिप क्षेत्र रक्षकों में से एक माना जाता था। वाडेकर ने 1971 में वेस्टइंडीज और इंग्लैंड में श्रृंखला जीतने वाली भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी भी की। भारत सरकार ने उन्हें भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान अर्जुन पुरस्कार और पद्मश्री से सम्मानित किया और 1966 और 1974 के बीच भारत के लिए 37 Test मैच खेले। आमतौर पर तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी की। वह भारतीय स्टेट बैंक में अंशकालिक नौकरी के रूप में भी काम कर रहे थे, क्योंकि उस समय Cricket में ज़्यादा पैसा नहीं था और इसीलिए Cricket एक लग्जरी जीवन के बजाय राष्ट्र के गौरव को बनाए रखने के लिए खेला जाता था। वाडेकर के अनुसार उस समय खिलाड़ियों को प्रत्येक Test मैच खेलने के लिए ढाई हजार रुपये का भुगतान किया जाता था। वाडेकर को बॉम्बे का कप्तान नियुक्त किया गया था और जल्दी ही 1971 में भारतीय क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया, जिसमें सुनील गावस्कर, गुंडप्पा विश्वनाथ, फारूक इंजीनियर और भारतीय स्पिन चौकड़ी जैसे खिलाड़ी शामिल थे, जिसमें बिशन बेदी, ई ए एस प्रसन्ना, भागवत चंद्रशेखर और श्रीनिवास राघवन, वेंकट राघवन थे। भारत ने 1970 के दशक की शुरुआत में वेस्टइंडीज में पाँच मैच जीते और फिर इंग्लैंड को तीन से अधिक हराया। उन्होंने 1972-73 में पाँच मैचों की श्रृंखला में इंग्लैंड क्रिकेट टीम को फिर से 2-1 से हराकर भारत को लगातार तीसरी श्रृंखला जीत दिलाई। दिलीप बलवंत वेंगसरकर एक पूर्व भारतीय क्रिकेटर और Cricket प्रशासक है। उन्हें ड्राइव के सबसे प्रमुख प्रतिपादकों में से एक के रूप में जाना जाता था। सुनील गावस्कर और गुंडप्पा विश्वनाथ के साथ वह 70 के दशक के अंत और 80 के दशक की शुरुआत में भारतीय बल्लेबाजी क्रम में एक प्रमुख खिलाड़ी थे। वह उन्नीस तक खेलते रहे। अपने करियर के शिखर पर वेंगसरकर को कूपर्स और लाइब्रांट रेटिंग में सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज के रूप में दर्जा दिया गया था।
और उन्होंने 2 मार्च 1989 तक 21 महीने तक नंबर एक स्लॉट पर कब्जा किया। वेंगसरकर ने अपना अंतर्राष्ट्रीय Cricket पदार्पण न्यूजीलैंड के खिलाफ 1975-76 में ऑकलैंड में एक सलामी बल्लेबाज के रूप में किया। भारत ने यह टेस्ट पक्के तौर पर जीता, लेकिन उसे ज़्यादा सफलता नहीं मिली। बाद में उन्होंने आमतौर पर नंबर तीन या नंबर चार की स्थिति में बल्लेबाजी की। उन्होंने 1979 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में दूसरे टेस्ट में आसिफ इकबाल की पाकिस्तान टीम के खिलाफ एक यादगार पारी खेली। अंतिम दिन जीत के लिए 390 रनों की आवश्यकता थी। उन्होंने भारत का पीछा करते हुए टीम को जीत के बहुत करीब पहुँचा दिया। भारत ने छह विकेट पर तीन रन बनाए, जो एक उल्लेखनीय जीत से सिर्फ़ 26 रन कम था। चाय के विश्राम के बाद यशपाल शर्मा, कपिल देव और रोजर बिन्नी वापस पवेलियन लौट गए। वेंगसरकर ने खुद को साझेदारों से बाहर निकलते हुए देखा और आखिरी कुछ ओवर ड्रॉ के लिए खेलने का फैसला किया। वह 146 रन बनाकर नाबाद रहे। वेस्टइंडीज के खिलाफ भारत में 1978-79 की टेस्ट सीरीज़ के दौरान वह कलकत्ता में सुनील गावस्कर के साथ 300 से अधिक रनों की साझेदारी में शामिल थे, जिसमें दोनों बल्लेबाजों ने शतक बनाए थे। वह 1983 विश्व चैंपियन की टीम के सदस्य थे। 1985 और 1987 के बीच उनके स्कोर का एक उत्पादक रन था, जहाँ उन्होंने Pakistan, Australia, England, West Indies और श्रीलंका के खिलाफ शतक बनाए, जबकि वेस्टइंडीज के तेज गेंदबाजों का Cricket की दुनिया में दबदबा था। दिलीप वेंगसरकर उन कुछ बल्लेबाजों में से एक थे जो उनके खिलाफ सफल रहे और मैल्कम मार्शल, माइकल होल्डिंग और एंडी रॉबर्ट्स की पसंद के खिलाफ छह शतक बनाए। वह वर्तमान में सेलिब्रिटी Cricket लीग सीज़न पाँच में तेलुगु योद्धा टीम के लिए टीम मेंटर और कोच है। उन्होंने 1986 में Lord's में शतक भी बनाया। इस प्रकार Lord's में तीन मैचों में लगातार Test मैच शतक बनाए। वेंगसरकर ने 1987 के Cricket विश्व कप के बाद कपिल देव से कप्तानी संभाली। आलोचना के बावजूद कि वह सी फ़ूड एलर्जी के कारण पेट की बीमारी के कारण सेमीफाइनल मैच से चूक गए थे। हालाँकि उन्होंने कप्तान के रूप में अपनी पहली श्रृंखला दो शतकों के साथ शुरुआत की। उनकी कप्तानी की अवधि अशांत थी और 1989 की शुरुआत में वेस्टइंडीज के विनाशकारी दौरे और भारतीय Cricket कंट्रोल बोर्ड के साथ विरोध के बाद उन्हें नौकरी से हाथ धोना पड़ा। वाडेकर 1974 में इंग्लैंड का दौरा करने वाली भारतीय टीम के कप्तान बने रहे। उन्होंने उस दौरे के दौरान अपने पहले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय खेल में भारत का प्रतिनिधित्व किया। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए वाडेकर ने 67 रन बनाए, लेकिन फिर भी हार के साथ समाप्त हो गए।
उन्होंने अपने वनडे करियर में 36.50 की औसत से 81.11 के स्ट्राइक रेट से 73 रन बनाए। श्रृंखला में भारत के निराशाजनक प्रदर्शन के बाद उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय Cricket से संन्यास ले लिया। उस दौरे के बाद वाडेकर ने Cricket के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने से पहले सिर्फ एक और प्रथम श्रेणी मैच खेला। वाडेकर ने 1990 के दशक में कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन के साथ भारतीय Cricket टीम के प्रबंधक के रूप में भी काम किया। वह Test खिलाड़ी, कप्तान, कोच, प्रबंधक और चयनकर्ताओं के अध्यक्ष के रूप में देश का प्रतिनिधित्व करने वाले कुछ भारतीयों में से एक है। लाला अमरनाथ और चंदू बोर्डे इस मुकाम को हासिल करने वाले एकमात्र अन्य खिलाड़ी हैं। 1989 और 1990 में सचिन तेंदुलकर और अनिल कुंबले को राष्ट्रीय टीम में शामिल करने से टीम में सुधार हुआ। सचिन रमेश तेंदुलकर एक भारतीय पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय टीम की कप्तानी की। उन्हें Cricket के इतिहास में सबसे महान बल्लेबाजों में से एक माना जाता है। तेंदुलकर ने 11 साल की उम्र में Cricket की शुरुआत की। 15 नवंबर 1989 को कराची में पाकिस्तान के खिलाफ 16 साल की उम्र में Test मैच में पदार्पण किया और लगभग 24 वर्षों तक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मुंबई और भारत का प्रतिनिधित्व किया। 2002 में अपने करियर के आधे रास्ते में विजडन ने उन्हें डॉन ब्रैडमैन के बाद अब तक का दूसरा सबसे महान Test बल्लेबाज और विव रिचर्ड के बाद दूसरा सबसे महान एक दिवसीय बल्लेबाज का दर्जा दिया। बाद में अपने करियर में तेंदुलकर 2011 Cricket विश्व कप जीतने वाली भारतीय टीम का हिस्सा थे। भारत के लिए छह विश्व कप में उनकी पहली जीत थी। उन्हें पहले टूर्नामेंट में 2003 संस्करण में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट नामित किया गया था। तेंदुलकर को उनकी उत्कृष्ट खेल उपलब्धियों के लिए 1994 में अर्जुन पुरस्कार मिला। 1997 में खेल रत्न पुरस्कार, भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान और 1999 और 2008 में पद्मश्री और पद्म विभूषण पुरस्कार, भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से दो। नवंबर 2013 में उनके आखिरी मैच की समाप्ति के कुछ घंटों बाद प्रधानमंत्री कार्यालय ने उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित करने के निर्णय की घोषणा की। तब वह अब तक के सबसे कम उम्र के प्राप्तकर्ता है और पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी थे। 2012 में तेंदुलकर को भारत की संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा के लिए नामित किया गया था। 2010 में टाइम पत्रिका ने तेंदुलकर को अपनी वार्षिक टाइम 100 सूची में दुनिया के सबसे प्रभावशाली लोगों में से एक के रूप में शामिल किया था। तेंदुलकर को वर्ष 2010 के ICC पुरस्कारों में Cricket ऑफ द ईयर के लिए सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी से सम्मानित किया गया।
2012 में एक दिवसीय Cricket से संन्यास लेने के बाद उन्होंने 200वां Test मैच खेलने के बाद नवंबर 2013 में सभी प्रकार के Cricket से संन्यास ले लिया। तेंदुलकर ने कुल छह अंतर्राष्ट्रीय Cricket मैचेस खेले, जिसमें चौंतीस हज़ार तीन सौ सत्तावन रन बनाए। 2013 में तेंदुलकर को विजडन क्रिकेटर्स अल्मनैक की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए 2013 में संकलित एक सर्वकालीन टेस्ट वर्ल्ड इलेवन में शामिल किया गया था और वह टीम में चित्रित होने के लिए विव रिचर्ड्स के साथ युद्ध के बाद के युग के एकमात्र बल्लेबाज थे। उन्हें शिवाजी पार्क दादर में एक प्रसिद्ध Cricket कोच और क्लब क्रिकेटर ऑफ ख्याति प्राप्त रमाकांत आचरेकर से मिलवाया। पहली मुलाकात में सचिन अपना सर्वश्रेष्ठ खेल नहीं खेल पाए। अजित ने आचरेकर से कहा कि कोच द्वारा उसे देखकर वह आत्म जागरूक महसूस कर रहा था। अजित ने आचरेकर से कहा कि कोच द्वारा उसे देखकर वह आत्म जागरूक महसूस कर रहा था और अपना स्वाभाविक खेल नहीं दिखा रहा था। अजित ने कोच से उसे खेलने का एक और मौका देने का अनुरोध किया, लेकिन एक पेड़ के पीछे छिपकर देखे। इस बार सचिन जाहिर तौर पर बिना देखे बहुत बेहतरीन खेले और आचरेकर की अकादमी में स्वीकार किया गया। सचिन तेंदुलकर को बॉम्बे के कांगा Cricket लीग में Cricket खेलने का भी अनुभव था। आचरेकर तेंदुलकर की प्रतिभा से प्रभावित थे और उन्होंने उन्हें अपनी स्कूली शिक्षा शारदाश्रम विद्या मंदिर हाई स्कूल दादर के एक स्कूल में स्थानांतरित करने की सलाह दी, जिसमें एक प्रमुख Cricket टीम थी और कई उल्लेखनीय क्रिकेटरों का उत्पादन किया था। इससे पहले तेंदुलकर ने बांद्रा में Indian Education Society New English School में पढ़ाई की थी। उन्हें शिवाजी पार्क में सुबह और शाम को आचरेकर के मार्गदर्शन में प्रशिक्षित भी किया गया था। तेंदुलकर घंटों नेट्स पर घंटों अभ्यास करते थे। तेंदुलकर घंटों नेट्स पर अभ्यास करते थे। अगर वो थक जाते तो आचरेकर स्टंप के ऊपर एक रुपये का सिक्का डाल देते और तेंदुलकर को आउट करने वाले गेंदबाज को सिक्का मिल जाता। तेंदुलकर अब अपने द्वारा जीते गए तेरह सिक्कों को अपनी सबसे बेशकीमती संपत्ति मानते हैं। वह अपने व्यस्त कार्यक्रम के कारण इस अवधि के दौरान शिवाजी पार्क के पास रहने वाली अपनी चाची और चाचा के साथ चले गए। इस बीच स्कूल में उन्होंने एक बच्चे के रूप में प्रतिष्ठा विकसित की। वह स्थानीय Cricket मंडलों में एक आम बातचीत का बिंदु बन गए थे, जहां पहले से ही सुझाव थे कि वह महान खिलाड़ियों में से एक बन जाएगा। सचिन लगातार माटुंगा गुजराती सेवा मंडल शील्ड में स्कूल टीम में शामिल हुए। स्कूल Cricket के अलावा उन्होंने क्लब Cricket भी खेला। शुरू में बॉम्बे के premier club cricket tournament Kanga cricket league में जॉन ब्राइट Cricket Club का प्रतिनिधित्व किया।
और बाद में Cricket Club ऑफ इंडिया के लिए खेलने के लिए चले गए। उन्नीस सौ सत्तासी में 14 साल की उम्र में उन्होंने एक तेज़ गेंदबाज के रूप में प्रशिक्षण लेने के लिए मद्रास में एमआरएफ पेस फाउंडेशन में भाग लिया, लेकिन ऑस्ट्रेलियाई तेज़ गेंदबाज डेनिस लिली, जिन्होंने विश्व रिकॉर्ड 355 टेस्ट विकेट लिए, इससे प्रभावित नहीं थे, यह सुझाव देते हुए कि तेंदुलकर इसके बजाय अपनी बल्लेबाजी पर ध्यान केंद्रित करते हैं। 20 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को वह Cricket Club ऑफ इंडिया की स्वर्ण जयंती को चिन्हित करने के लिए बॉम्बे के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में एक प्रदर्शनी खेल में इमरान खान के पक्ष के विकल्प के रूप में सामने आए। कुछ महीने बाद पूर्व भारतीय बल्लेबाज सुनील गावस्कर ने उन्हें अपने खुद के अल्ट्रा लाइट पैड की एक जोड़ी दी और बॉम्बे क्रिकेट एसोसिएशन के सर्वश्रेष्ठ जूनियर क्रिकेट पुरस्कार नहीं मिलने के लिए निराश नहीं होने के लिए उन्हें सांत्वना दी। यह मेरे लिए प्रोत्साहन का सबसे बड़ा स्रोत था, तेंदुलकर ने लगभग 20 साल बाद गावस्कर के 34 टेस्ट शतकों के विश्व रिकॉर्ड को तोड़ने के बाद कहा। 1987 क्रिकेट विश्व कप में सचिन ने बॉल बॉय के रूप में काम किया जब भारत ने बॉम्बे में सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ खेला था। 1988 में तेंदुलकर ने अपनी हर पारी में एक शतक बनाया। वह सेंट जेवियर्स हाई स्कूल के खिलाफ Lord Harris Shield inter school खेल में 664 रन की अटूट साझेदारी में शामिल थे। 1988 अपने दोस्त और टीम के साथी विनोद कांबली के साथ, जो भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए भी गए थे, तेंदुलकर ने इस पारी में 326 रन बनाए और टूर्नामेंट में 1000 से अधिक रन बनाए। यह 2006 तक क्रिकेट के किसी भी रूप में एक रिकॉर्ड साझेदारी थी, जब इसे भारत में हैदराबाद में आयोजित एक मैच में दो अंडर तेरह बल्लेबाजों ने तोड़ा था। जब इसे भारत में हैदराबाद में आयोजित एक मैच में दो अंडर थर्टीन बल्लेबाजों ने तोड़ा था। 14 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी, चौदह वर्षीय तेंदुलकर को 1987-88 सीजन के लिए भारत के प्रमुख घरेलू प्रथम श्रेणी क्रिकेट टूर्नामेंट रणजी ट्रॉफी में बॉम्बे का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया था। हालांकि उन्हें किसी भी मैच में अंतिम एकादश के लिए नहीं चुना गया था। उन्हें अक्सर एक स्थानापन्न क्षेत्र रक्षक के रूप में इस्तेमाल किया गया था। वह अपने आदर्श गावस्कर के साथ खेलने से चूक गए, जिन्होंने 1987 क्रिकेट विश्व कप के बाद क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया था। एक साल बाद 11 दिसंबर 1988 को 15 साल और 232 दिन की उम्र में तेंदुलकर ने वानखेड़े स्टेडियम में गुजरात के खिलाफ बॉम्बे के लिए पदार्पण किया और उस मैच में नाबाद 100 रन बनाए, जिससे वह पहली बार डेब्यू पर शतक बनाने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बन गए।
क्लास Cricket. उस समय भारत के सर्वश्रेष्ठ तेज गेंदबाज कपिल देव को वानखेड़े स्टेडियम के Cricket अभ्यास जाल में खेलते हुए देखने के बाद उन्हें तत्कालीन बॉम्बे कप्तान दिलीप वेंगसरकर द्वारा टीम के लिए खेलने के लिए चुना गया था, जहां भारतीय टीम खेलने आई थी। न्यूजीलैंड दौरे पर गई टीम के खिलाफ इसके बाद उन्होंने अपने पहले देवधर और दिलीप ट्रॉफियों में शतक बनाया, जो भारतीय घरेलू टूर्नामेंट भी है। तेंदुलकर ने 1988-89 के रणजी ट्रॉफी सीजन को बॉम्बे के सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी के रूप में समाप्त किया। उन्होंने 67.77 की औसत से पाँच रन बनाए और कुल मिलाकर आठवें सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी थे। 1995-96 में ईरानी ट्रॉफी में उन्होंने शेष भारत टीम के खिलाफ मुंबई की कप्तानी की। उन्होंने 1989-90 सीजन की शुरुआत में दिल्ली के खिलाफ ईरानी ट्रॉफी मैच में नाबाद शतक भी बनाया। शेष भारत के लिए खेलते हुए 1988 और 89 में स्टार Cricket Club के बैनर तले सचिन को एक युवा भारतीय टीम के लिए दो बार इंग्लैंड का दौरा करने के लिए चुना गया था। 1990-91 के प्रसिद्ध रणजी ट्रॉफी फाइनल में, जिसमें हरियाणा ने पहली पारी में अग्रणी होने के बाद बॉम्बे को दो रनों से हराया था। तेंदुलकर की 75 गेंदों में 96 रन बॉम्बे को जीत का मौका देने की कुंजी थी, क्योंकि इसने केवल 70 ओवरों में 355 का पीछा करने का प्रयास किया था। अंतिम दिन 1995 के रणजी ट्रॉफी के फाइनल में तेंदुलकर ने कप्तान के रूप में खेलते हुए वानखेड़े में पंजाब के खिलाफ 140 और एक सौ उनतालीस रन बनाए। हैदराबाद के खिलाफ 53, 2000 में 128, 105, 43, 2007 में बंगाल के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी के फाइनल में मुंबई के लिए खेली गई पारी है। 1998 में ब्रेबॉर्न स्टेडियम में मेहमान ऑस्ट्रेलियाई टीम के खिलाफ खेलते हुए उनका पहला दोहरा शतक मुंबई के लिए था। वह अपने तीनों घरेलू प्रथम श्रेणी टूर्नामेंट में पदार्पण पर शतक बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। एक और दोहरा शतक 2000 में रणजी ट्रॉफी के सेमीफाइनल में तमिलनाडु के खिलाफ 233 रन की पारी थी, जिसे वे अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ पारियों में से एक मानते हैं। तेंदुलकर पांच रणजी ट्रॉफी फाइनल का हिस्सा थे, जिसमें मुंबई ने चार बार जीता था। 1992 में 19 साल की उम्र में तेंदुलकर यॉर्कशायर का प्रतिनिधित्व करने वाले पहले खिलाड़ी बने, जिसने तेंदुलकर के टीम में शामिल होने से पहले यॉर्कशायर के बाहर से भी खिलाड़ियों का चयन नहीं किया। एक प्रतिस्थापन के रूप में यॉर्कशायर के लिए चुने गए। घायल ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज क्रेग मैकडरमोट के लिए तेंदुलकर ने काउंटी के लिए 16 प्रथम श्रेणी मैच खेले और 46.52 की औसत से 1070 रन बनाए।
भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के रूप में तेंदुलकर के दो कार्यकाल बहुत सफल नहीं रहे। तेंदुलकर ने अपने दूसरे कार्यकाल के लिए कप्तान के रूप में अजहरुद्दीन की जगह ली। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर भारत का नेतृत्व किया। तीन जीरो से हराया गया। हालाँकि तेंदुलकर ने एक गेम में प्ले ऑफ द सीरीज का पुरस्कार और साथ ही प्लेयर ऑफ द मैच जीता। एक और टेस्ट श्रृंखला हार के बाद इस बार दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ घर में शून्य दो के अंतर से तेंदुलकर ने इस्तीफा दे दिया और सौरव गांगुली ने 2000 में कप्तान के रूप में पदभार संभाला। भारतीय टीम के 2007 के इंग्लैंड दौरे के दौरान राहुल द्रविड़ की कप्तानी से इस्तीफा देने की इच्छा जगी। तब भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष शरद पवार ने तेंदुलकर को कप्तानी की पेशकश की, बागडोर संभालने की सिफारिश की। बाद में पवार ने इस बातचीत का खुलासा किया, जिसमें उन्होंने सबसे पहले धोनी के नाम को आगे बढ़ाने का श्रेय तेंदुलकर को दिया, जिन्होंने तब से कप्तान के रूप में काफ़ी सफलता हासिल की। 1996 क्रिकेट विश्व कप सेमीफाइनल में घरेलू सरजमीन पर श्रीलंका द्वारा बाहर किए जाने के बाद टीम में एक साल का बदलाव आया, क्योंकि सौरव गांगुली और राहुल द्रविड़, जो बाद में टीम के कप्तान बने, ने Lord's में उसी टेस्ट में पदार्पण किया। तेंदुलकर ने 1996 के अंत में कप्तान के रूप में अजहरुद्दीन की जगह ली, लेकिन एक व्यक्तिगत और टीम फॉर्म में गिरावट के बाद तेंदुलकर ने कप्तानी छोड़ दी और 1998 की शुरुआत में अजहरुद्दीन को बहाल कर दिया गया। कप्तानी का बोझ हटा दिए जाने के साथ तेंदुलकर टेस्ट और दोनों में दुनिया के अग्रणी रन स्कोरर थे। ODI जैसी कि भारत ने ऑस्ट्रेलिया पर घरेलू टेस्ट श्रृंखला जीत का आनंद लिया। दुनिया में सर्वश्रेष्ठ रैंक वाली टीम 1999 के क्रिकेट विश्व कप में सेमीफाइनल में पहुँचने में विफल रहने के बाद तेंदुलकर को फिर से कप्तान बनाया गया। ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर तीन शून्य से हार गया और फिर दक्षिण अफ्रीका के घर में दो शून्य से हार गया। तेंदुलकर ने इस्तीफा दे दिया। फिर कभी टीम की कप्तानी नहीं करने की कसम खाई। गांगुली को नया कप्तान नियुक्त किया गया और 2000 में टीम को और नुकसान हुआ जब पूर्व कप्तान अजहरुद्दीन और साथी बल्लेबाज अजय जडेजा को मैच फिक्सिंग कांड में फंसाया गया और उन्हें क्रमशः जीवन और पाँच साल का प्रतिबंध दिया गया। इस अवधि को बीबीसी ने भारतीय क्रिकेट का सबसे खराब समय के रूप में वर्णित किया था। हालाँकि नए कोर तेंदुलकर, द्रविड़, कुंबले और गांगुली ने उनके साथ फिर से ऐसा नहीं होने देने और भारतीय क्रिकेट को अंधेरे समय से बाहर निकालने की कसम खाई और पहले तीन में व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं को एक तरफ रख दिया ताकि गांगुली उन्हें एक नए युग में ले जा सके।
सौरव गांगुली की कप्तानी और भारत के पहले विदेशी कोच जॉन राइट के मार्गदर्शन में भारतीय टीम में बड़े सुधार हुए। भारत ने 2001 में जीत के बाद टेस्ट सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपने नाबाद घरेलू रिकॉर्ड को बनाए रखा। यह सीरीज कोलकाता टेस्ट मैच के लिए प्रसिद्ध थी, जिसमें भारत टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में टेस्ट मैच जीतने वाली तीसरी टीम बन गया। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान स्टीव वॉ ने भारत को अंतिम सीमांत के रूप में चिन्हित किया, क्योंकि उनकी टीम भारत में एक टेस्ट श्रृंखला जीतने में असमर्थ थी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 2001 में जीत ने अपने कप्तान सौरव गांगुली के नेतृत्व में भारत के लिए एक ड्रीम रन की शुरुआत की। जिम्बाब्वे, श्रीलंका, वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड में टेस्ट मैच जीते। इंग्लैंड श्रृंखला को Lord's में भारत के सबसे अधिक 325 रनों के एक दिवसीय रन चेस के लिए भी जाना जाता है, जो इंग्लैंड के खिलाफ नेटवेस्ट एक दिवसीय श्रृंखला के फाइनल में आया था। इसी वर्ष भारत श्रीलंका के साथ ICC चैंपियंस ट्रॉफी के संयुक्त विजेता थे और फिर दक्षिण अफ्रीका में 2003 क्रिकेट विश्व कप में गए, जहां वे फाइनल में पहुंचे, केवल ऑस्ट्रेलिया से हार गए। 2003-2004 के सीजन में भी भारत ने ऑस्ट्रेलिया में एक टेस्ट सीरीज खेली, जहां उन्होंने विश्व चैंपियन के साथ एक एक की बराबरी की और फिर पाकिस्तान में एक टेस्ट और एक दिवसीय श्रृंखला जीती। 2004 के सीजन से भारत को अपने पुराने खिलाड़ियों से फॉर्म और फिटनेस की कमी का सामना करना पड़ा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक घरेलू टेस्ट श्रृंखला में हार के बाद पाकिस्तान के खिलाफ एक दिवसीय घरेलू श्रृंखला हार के बाद एक टेस्ट श्रृंखला एक एक से बराबरी पर रही। श्रृंखला के बाद ग्रेग चैपल ने भारतीय क्रिकेट टीम के कोच के रूप में जॉन राइट से पदभार संभाला, लेकिन उनके तरीके विवादास्पद साबित हुए और गांगुली के साथ बाहर हो गए, जिसके परिणामस्वरूप राहुल द्रविड़ को कप्तान बनाया गया। इसने एम एस धोनी और सुरेश रैना जैसे खिलाड़ियों के उभरने और इरफान पठान और युवराज सिंह की उम्र के आने के साथ टीम की किस्मत में एक पुनरुद्धार शुरू किया। 2005 में श्रीलंका पर एक शानदार घरेलू श्रृंखला जीत और दक्षिण अफ्रीका के साथ एक ड्रॉ श्रृंखला ने भारत को ICC ODI रैंकिंग में दूसरे स्थान पर ला खड़ा कर दिया। द्रविड़, तेंदुलकर और वीरेंद्र सहवाग को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 2005 के सुपर टेस्ट में ICC विश्व एकादश के लिए खेलने के लिए चुना गया था। टेस्ट श्रृंखला में हार के बाद 2006 की शुरुआत में पाकिस्तान में एक ODI श्रृंखला जीतने भारत ने दूसरे बल्लेबाजी करते हुए लगातार 17 एक दिवसीय जीत का विश्व रिकॉर्ड बनाया।
हालाँकि 2006 में वेस्टइंडीज में चार एक की श्रृंखला हारने से भारत के एक दिवसीय फॉर्म में गिरावट आई, जबकि उन्होंने टेस्ट श्रृंखला में एक शून्य से जीत हासिल की, जिससे उन्हें 1971 के बाद से कैरेबियन में अपनी पहली टेस्ट श्रृंखला जीत मिली। 2006 चैंपियंस ट्रॉफी में निराशाजनक प्रदर्शन और दक्षिण अफ्रीका में एक दिवसीय श्रृंखला में हार के साथ भारत का एक दिवसीय फॉर्म और गिर गया। इसके बाद फिर से टेस्ट में एक प्रारंभिक अच्छा प्रदर्शन हुआ, जिससे भारत को दक्षिण अफ्रीका में अपनी पहली टेस्ट मैच जीत मिली। हालाँकि वे श्रृंखला दो एक से हार गए। इस टेस्ट श्रृंखला को गांगुली की भारतीय टीम में वापसी के रूप में चिन्हित किया गया था। दिसंबर 2006 में भारत ने दक्षिण अफ्रीका में अपना पहला Twenty20 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला और जीता। Twenty20 cricket खेलने वाली सबसे हालिया टेस्ट टीम बन गया। 2007 की शुरुआत में 2007 क्रिकेट विश्व कप से पहले भारतीय टीम के वनडे भाग्य में एक पुनरुद्धार देखा गया था। वेस्टइंडीज और श्रीलंका के खिलाफ श्रृंखला जीत, गांगुली की वापसी और तेंदुलकर द्वारा मजबूत फॉर्म के साथ रॉबिन उथप्पा जैसे युवा खिलाड़ियों के उद्भव ने कई पंडितों को 2007 क्रिकेट विश्व कप जीतने के दावेदार के रूप में भारत को टिप देने के लिए राजी किया। हालाँकि बांग्लादेश और श्रीलंका से हार के कारण भारत दूसरे दौर में नहीं पहुँच पाया। अगस्त 2007 में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट श्रृंखला जीतने के बाद द्रविड़ ने कप्तान के रूप में पद छोड़ दिया और धोनी को Twenty20 और एक दिवसीय टीम का कप्तान बनाया गया। सितंबर 2007 में भारत ने फाइनल में पाकिस्तान को पाँच रन से हराकर दक्षिण अफ्रीका में आयोजित पहला Twenty20 विश्व कप जीता। 2007-2008 में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया, जहाँ भारत अत्यधिक विवादास्पद घरेलू टेस्ट श्रृंखला दो एक से हार गया, लेकिन अगले महीने ऑस्ट्रेलिया की सफेदी के साथ सी बी श्रृंखला जीतने में सफल रहा। अप्रैल 2009 में भारत ने 41 वर्ष में न्यूजीलैंड में अपनी पहली टेस्ट श्रृंखला जीत हासिल की। दिसंबर 2009 में श्रीलंका को दो शून्य से हराकर भारत दुनिया की नंबर वन टेस्ट टीम बन गया। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका और श्रीलंका के खिलाफ सीरीज ड्रॉ कर रैंकिंग बराबर रखी। अक्टूबर 2010 में भारत ने घरेलू टेस्ट सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को दो शून्य से हरा दिया, जिससे उन्हें उनके खिलाफ बैक टू बैक सीरीज जीत मिली। उस वर्ष बाद में भारत दक्षिण अफ्रीका में टेस्ट श्रृंखला एक एक से ड्रॉ करने में सफल रहा। 2 अप्रैल 2011 को भारत ने फाइनल में श्रीलंका को हराकर 2011 क्रिकेट विश्व कप जीता। इस प्रकार वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बाद दो बार विश्व कप जीतने वाली तीसरी टीम बन गई। भारत घरेलू सरजमीन पर विश्व कप जीतने वाली पहली टीम भी बनी।
अगस्त 2011 में इंग्लैंड में एक टेस्ट सीरीज में भारत को चार शून्य से हरा दिया गया, जिसके परिणाम स्वरूप इंग्लैंड ने भारत को नंबर वन रैंक वाली टेस्ट टीम के रूप में स्थान दिया। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया में जनवरी 2012 में एक और चार शून्य से व्हाइट वॉश किया गया। विनाशकारी सफ़ेदी ने 2012 में टेस्ट क्रिकेट से द्रविड़ और वीवीएस लक्ष्मण की सेवानिवृत्ति देखी। तेंदुलकर अपने 200वें टेस्ट मैच के बाद नवंबर 2013 में सेवानिवृत्त हुए। 2008 में गांगुली के सेवानिवृत्त होने के साथ इस अवधि ने एक दशक से अधिक समय तक भारत के मध्य क्रम के बल्लेबाजी क्रम में के अंत का संदेश दिया। 2012 में भारत को एक कठिन संक्रमण अवधि का सामना करना पड़ा, क्योंकि उन्हें इंग्लैंड द्वारा घरेलू टेस्ट श्रृंखला में दो एक से हराया गया था। 1984-85 के बाद यह पहली बार था जब भारत को इंग्लैंड ने घर में हराया था। इसके बाद घर में पाकिस्तान के खिलाफ एक दिवसीय श्रृंखला में दो एक से हार का सामना करना पड़ा। भारत तब 2012 ICC विश्व Twenty20 के दूसरे दौर में बाहर हो गया था। भारत 2012 एशिया कप फाइनल के लिए क्वालिफाई करने में भी विफल रहा, जो भारत के लिए निराशाजनक वर्ष रहा। हालांकि 2013 उनके लिए बेहतरीन साल रहा। 2013 की शुरुआत में भारत ने ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में वापसी की और एक टेस्ट श्रृंखला में घर पर चार शून्य से उनका सफाया कर दिया। भारत ने तब सात मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला में ऑस्ट्रेलियाई टीम को तीन दो से हराया और एक तरफा टी ट्वेंटी जीता। हालांकि भारत को न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ घर से दूर भारी हार का सामना करना पड़ा, जिसके कारण भारतीय क्रिकेटरों की विदेशों में प्रदर्शन करने में सक्षम नहीं होने की भारी आलोचना हुई। भारत ने 2013 ICC चैंपियन ट्रॉफी फाइनल में इंग्लैंड को हराया और धोनी तीन प्रमुख ICC ट्रॉफी जीतने वाले इतिहास के पहले कप्तान बने। अर्थात ICC विश्व Twenty20 और ICC चैंपियंस ट्रॉफी। इसके बाद 2013 में भारत वेस्टइंडीज और श्रीलंका से मिलकर वेस्ट इंडीज त्रिकोणीय श्रृंखला में जीत हासिल की। 2014 में भारत ने बांग्लादेश और इंग्लैंड का दौरा किया। हालांकि उन्होंने तीन एक दिवसीय मैचों में पूर्व दो शून्य से हराया। भारत को इंग्लैंड द्वारा पांच टेस्ट मैचों में तीन एक से हराया गया था। इस श्रृंखला में Lord's में श्रृंखला के दूसरे मैच में भारतीय टीम के लिए एक प्रसिद्ध जीत शामिल थी।
टेस्ट श्रृंखला के बाद भारतीयों के लिए पाँच मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला में तीन एक से जीत और इंग्लैंड के खिलाफ एक तरफा टी ट्वेंटी में हार का सामना करना पड़ा। 2015 में दक्षिण अफ्रीका को बड़े पैमाने पर हराने के बाद भारत ने नए कप्तान virat kohli के टेस्ट मैचों में घर पर हावी होना शुरू कर दिया। यह श्रृंखला 19 टेस्ट मैचों की नाबाद लकीर की शुरुआत थी। सर्वश्रेष्ठ स्पिनरों और ऑलराउंडर के रूप में उभरे। इसके बाद घर से दूर ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका पर सीमित ओवरों की जीत हुई। भारत 2015 विश्व कप सेमीफाइनल में अंतिम विजेता ऑस्ट्रेलिया से बाहर हो गया था। भारत ने 2016 की शुरुआत 2016 एशिया कप जीतकर की, जो पूरे टूर्नामेंट में नाबाद रहा। भारत 2016 ICC विश्व Twenty20 जीतने के लिए पसंदीदा था, जो घर पर आयोजित किया जा रहा था, लेकिन सेमीफाइनल में अंतिम चैंपियन वेस्ट इंडीज से हार गया। 2016 में भारत के लिए द ग्रैंड होम सीजन शुरू हुआ, जिसमें न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ घर पर श्रृंखला शामिल है। भारत ने लगभग 10 वर्षों के बाद टेस्ट क्रिकेट में नंबर एक रैंकिंग हासिल करने के लिए न्यूजीलैंड का सफाया कर दिया। इंग्लैंड के खिलाफ श्रृंखला से पहले एम एस धोनी ने सीमित ओवरों में कप्तान के रूप में इस्तीफा दे दिया। इस प्रकार सभी प्रारूपों में virat kohli को कप्तानी सौंप दी। भारत ने टेस्ट श्रृंखला में चार शून्य की उल्लेखनीय जीत के साथ तीनों प्रारूपों में इंग्लैंड को हराया। इसके बाद बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज जीती, जिसका मतलब था कि भारत ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी पर फिर से कब्जा कर लिया। इस प्रक्रिया में भारत अन्य सभी टेस्ट खेलने वाले देशों के खिलाफ अपनी सबसे हालिया टेस्ट श्रृंखला जीतने वाली तीसरी टीम अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बाद बन गई। भारत ने 2020 की अपनी पहली टी ट्वेंटी सीरीज श्रीलंका के खिलाफ खेली और दो शून्य के अंतर से आसानी से जीत लिया। इसके बाद उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन ODI खेले और दो शून्य से जीत हासिल की। ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत ने न्यूजीलैंड के खिलाफ अपनी पहली दूर श्रृंखला खेली और न्यूजीलैंड में पहली बार पाँच शून्य से एक टी ट्वेंटी श्रृंखला जीती, लेकिन वे तीन ODI तीन शून्य से हार गए। उन्होंने टेस्ट भी खेले, लेकिन दो शून्य से श्रृंखला हार गए। भारत को मार्च 2020 में घर पर दक्षिण अफ्रीका से खेलना था, लेकिन भारत में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण दौरा रद्द हो गया। आठ महीने बाद भारत ने 2020 के अंत में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला। उन्होंने तीन एक दिवसीय मैच खेलकर दौरे की शुरुआत की, लेकिन श्रृंखला दो एक से हार गई। इसके बाद उन्होंने टी ट्वेंटी श्रृंखला खेली, लेकिन इस बार वे जीत गए। उन्होंने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी भी खेली, जो भारतीय क्रिकेट में सबसे यादगार वापसी में से एक थी। वे पहले टेस्ट में 36 रन पर ऑल आउट हो गए थे, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने आठ विकेट से जीता था।
उन्होंने मेलबर्न में दूसरा टेस्ट आठ विकेट से जीता, सिडनी में तीसरा टेस्ट ड्रॉ किया और ब्रिस्बेन में चौथा टेस्ट तीन विकेट से जीता। ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीतकर भारत दक्षिण अफ्रीका के साथ ऑस्ट्रेलिया में दो टेस्ट सीरीज जीतने वाली टीमों में से एक बन गया। भारत ने 2021 की अपनी पहली घरेलू सीरीज इंग्लैंड के खिलाफ खेली। मैच चेन्नई, अहमदाबाद और पुणे में खेले गए। उन्होंने चेन्नई में पहला टेस्ट 2027 रन से हार कर सीरीज की शुरुआत की थी, लेकिन उन्होंने अगले तीन टेस्ट मैचों में टेस्ट सीरीज तीन एक से जीतकर जीत हासिल की। उन्होंने न केवल टेस्ट सीरीज जीती, बल्कि उन्होंने 2021 ICC विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के लिए भी क्वालिफाई किया। उन्होंने टी ट्वेंटी ई सीरीज में खेली, जिसमें उन्होंने तीन दो से जीत हासिल की और वनडे सीरीज में दो एक से जीत हासिल की। फिर भारत ने साउथ थेम्स में न्यूजीलैंड के खिलाफ 2021 ICC विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल खेला, जिसमें उन्हें आठ विकेट से हार का सामना करना पड़ा। भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ पाँच टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेली। उसमें भारत श्रृंखला में दो एक से आगे है, क्योंकि पांचवा टेस्ट कोविड 19 महामारी के कारण रद्द कर दिया गया था। पांचवा परीक्षण जुलाई 2022 में निर्धारित किया गया। 2021 टी ट्वेंटी विश्व कप से एक महीने पहले कोहली ने घोषणा की कि टूर्नामेंट टी ट्वेंटी कप्तान के रूप में उनका आखिरी कार्यकाल होगा। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला मैच 10 विकेट से हार कर खेला। इसके बाद उन्हें अफगानिस्तान और स्कॉटलैंड को हराकर न्यूजीलैंड के खिलाफ आठ विकेट से हार का सामना करना पड़ा। भारत अभी भी सेमीफाइनल की दौड़ में ही है। भारत की प्रगति के लिए उसे न्यूजीलैंड को हराने के लिए अफगानिस्तान की ज़रूरत थी, लेकिन न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को हरा दिया और भारत ने नामीबिया को नौ विकेट से हराकर अपना अभियान समाप्त कर दिया। इसके तुरंत बाद रोहित शर्मा को नए टी ट्वेंटी कप्तान और राहुल द्रविड़ को नए मुख्य कोच के रूप में घोषित किया गया। एक नए कप्तान और उनका मार्गदर्शन करने के लिए एक नए कोच के साथ भारत ने टी ट्वेंटी श्रृंखला में तीन शून्य से न्यूजीलैंड का सफाया कर दिया और इसके बाद बाद की टेस्ट श्रृंखला में एक शून्य से जीत हासिल की। 20 फरवरी 2022 को भारत छः वर्षों के बाद दुनिया की नंबर वन टी ट्वेंटी टीम बन गया। फिर श्रीलंकाई क्रिकेट टीम ने एक टी ट्वेंटी और एक टेस्ट श्रृंखला के लिए भारत का दौरा किया। भारत ने तीन मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला में श्रीलंका का सफाया कर दिया। टेस्ट श्रृंखला के लिए रोहित शर्मा को आधिकारिक तौर पर भारत के टेस्ट कप्तान के रूप में घोषित किया गया था।
इंडियन क्रिकेट लीग की स्थापना 2007 में जी एंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेस द्वारा प्रदान की गई फंडिंग से की गई थी। आईसीएल को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI या अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ICC द्वारा मान्यता नहीं दी गई थी और BCCI अपनी समिति के सदस्यों के आईसीएल कार्यकारी बोर्ड में शामिल होने से खुश नहीं था। खिलाड़ियों को आईसीएल में शामिल होने से रोकने के लिए BCCI ने अपने घरेलू टूर्नामेंट में पुरस्कार राशि में वृद्धि की और आईसीएल में शामिल होने वाले खिलाड़ियों पर आजीवन प्रतिबंध भी लगाया, जिसे बोर्ड द्वारा एक विद्रोही लीग माना जाता था। 13 सितंबर 2007 को BCCI ने इंडियन प्रीमियर लीग नामक एक फ्रेंचाइजी आधारित Twenty20 cricket प्रतियोगिता की घोषणा की। पहला सीजन अप्रैल 2008 में नई दिल्ली में एक हाई प्रोफाइल समारोह में शुरू होने वाला था। BCCI के उपाध्यक्ष ललित मोदी, जिन्होंने आईपीएल के प्रयास का नेतृत्व किया, टूर्नामेंट के विवरण, इसके प्रारूप, पुरस्कार राशि, फ्रेंचाइजी, राजस्व प्रणाली और टीम संरचना नियमों सहित विवरण दिया। यह भी पता चला कि आईपीएल भारत के पूर्व खिलाड़ियों और BCCI अधिकारियों से बनी एक सात सदस्यीय गवर्निंग काउंसिल द्वारा चलाया जाएगा और आईपीएल की शीर्ष दो टीमें उस साल के चैंपियन लीग Twenty20 के लिए क्वालिफाई करेंगी। मोदी ने यह भी स्पष्ट किया कि वे दो साल से इस विचार पर काम कर रहे थे और आईपीएल को आईसीएल के लिए घुटने की प्रतिक्रिया के रूप में शुरू नहीं किया गया था। लीग का प्रारूप इंग्लैंड के प्रीमियर लीग और संयुक्त राज्य अमेरिका में एनबीए के समान था। रणजी ट्रॉफी भारत में क्षेत्रीय और राज्य क्रिकेट संघों का प्रतिनिधित्व करने वाली कई टीमों के बीच खेले जाने वाली एक घरेलू प्रथम श्रेणी क्रिकेट चैंपियनशिप है। प्रतियोगिता में वर्तमान में 38 टीमें शामिल हैं, जिसमें भारत के सभी 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में से चार में कम से कम एक प्रतिनिधित्व है। प्रतियोगिता का नाम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर रणजीत सिंह जी के नाम पर रखा गया है, जिन्हें रणजी के नाम से भी जाना जाता है। प्रतियोगिता जुलाई 1934 में एक बैठक के बाद शुरू की गई थी। 1934-35 में पहली फिक्चर के साथ पटियाला के महाराजा भूपिंदर सिंह ने ट्रॉफी दान में दी थी। प्रतियोगिता का पहला मैच 4 नवंबर 1934 को मद्रास और मैसूर के बीच मद्रास के चेपॉक मैदान में आयोजित किया गया था। मुंबई ने सबसे अधिक बार 41 जीत के साथ टूर्नामेंट जीता है, जिसमें 1958-59 से 1972-73 तक 15 बैक टू बैक जीत शामिल है।
चलिए जानते हैं महिलाओं के लिए Cricket का सफ़र कैसे शुरू हुआ। यह सब 1970 के दशक की शुरुआत में शुरू हुआ, जब कुछ उत्साही महिलाओं ने Cricket को अपनाया। हालांकि खेल का आधिकारिक तौर पर आयोजन नहीं किया गया था, फिर भी संस्थापक सचिव श्री महेंद्र कुमार शर्मा के नाम से एक उद्यमी सज्जन ने बेगम हमीदा की अध्यक्षता में 1973 में लखनऊ में सोसाइटी अधिनियम के तहत भारतीय महिला Cricket संघ को पंजीकृत किया। हबीबुल्ला यह कई नवोदित महिला क्रिकेटरों के लिए वरदान के रूप में आया। उसी वर्ष WCAI को अंतर्राष्ट्रीय महिला Cricket परिषद की सदस्यता भी प्राप्त हुई। 1970 और 1973 के बीच Cricket की बहुत सारी गतिविधियां थी, क्योंकि महिला खिलाड़ी साल के 12 महीनों में से 9 महीने खेल खेलने में व्यस्त थी। अप्रैल 1973 में पुणे में पहली महिला अंतर्राज्यीय राष्ट्रीय प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें तीन टीमों ने भाग लिया, अर्थात बॉम्बे, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। इस वर्ष के अंत में दूसरा संस्करण वाराणसी में आयोजित किया गया था और इस बार टीमों की संख्या तीन से बढ़कर आठ हो गई। वाराणसी में दूसरे राष्ट्रीय के बाद कार्यकारी समिति का पुनर्गठन किया गया और श्रीमती चंद्र त्रिपाठी और श्रीमती प्रमिलाबाई चौहान के क्रमशः अध्यक्ष और अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला। इन दोनों महिलाओं ने संस्थापक सचिव श्री एम के शर्मा के साथ महिला Cricket के प्रारंभिक विकास में प्रमुख भूमिका निभाई। जब तीसरी चैंपियनशिप कलकत्ता में हुई, तब तक टीम की संख्या बढ़कर चौदह हो गई थी। इसके बाद सभी राज्यों ने भाग लिया। बाद में रेलवे और एयर इंडिया ने महिला क्रिकेटरों को नियुक्त किया और उन्होंने अलग अलग टीमों के रूप में भाग लिया। जल्द ही अन्य टूर्नामेंट भी पेश किए गए। रानी झांसी ट्रॉफी के नाम से अंतर क्षेत्रीय समिति ओवर का टूर्नामेंट 1974 में कानपुर में आयोजित किया गया था। अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट भी उसी वर्ष राजकोट में आयोजित किया गया था। सब जूनियर और जूनियर टूर्नामेंट भी आयोजित किए गए। प्रत्येक जोन में विजेताओं ने इंदिरा प्रदर्शनी ट्रॉफी खेली और राव कप के लिए शेष भारत टीम के खिलाफ खेले गए नेशनल विजेता घरेलू स्तर पर पाँच साल के सफल कार्यकाल के बाद भारत में पहली बार द्विपक्षीय महिला Cricket श्रृंखला 1975 में खेली गई थी, जब ऑस्ट्रेलिया की अंडर 25 टीम ने तीन मैचों के Test श्रृंखला खेलने के लिए भारत का दौरा किया था। पुणे, दिल्ली और कलकत्ता वे तीन स्थान थे जहां टीमें खेलती थी। दिलचस्प बात यह है कि तीन Test मैचों के लिए तीन कप्तान थे, उज्ज्वला निकम, सुधा शाह और श्रीरूपा बोस। ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका के बाद भारत ने न्यूजीलैंड, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज़ के साथ घर के साथ साथ बाहर भी खेला। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के खिलाफ स्कर्ट मैच खेलते थे, जबकि भारतीय और वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ पतलून में खेलते थे।
आगे बढ़ते हुए सीनियर भारतीय महिला टीम ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच वेस्टइंडीज़ के खिलाफ 31 अक्टूबर 1976 को बेंगलोर में खेला। दोनों पक्षों के बीच खेला गया Test मैच ड्रॉ पर समाप्त हुआ। यह छह मैचों की Test श्रृंखला थी और श्रृंखला एक ड्रॉ में समाप्त हुई, जिसमें दोनों पक्षों ने एक एक गेम जीता। उस दिन महिला Test मैच तीन दिवसीय मामला था। दो साल बाद विमेन इन ब्लू, जैसा कि उन्हें लोकप्रियता रूप से कहा जाता है, ने 1978 के विश्व कप के दौरान अपना वनडे डेब्यू किया। भारत द्वारा आयोजित मेगा इवेंट में कुल चार टीमों ने भाग लिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड। अन्य तीन टीमें थी। दुर्भाग्य से भारत का प्रदर्शन निराशाजनक रहा, क्योंकि उसने तीनों मैच गंवाए। डायना एडुलजी के नेतृत्व वाली टीम ने अपना पहला वनडे 1 जनवरी 1978 को कलकत्ता के ईडन गार्डन में इंग्लैंड के खिलाफ खेला था। उसी वर्ष डब्ल्यूसीएआई को 1978 में अंतर्राष्ट्रीय महिला Cricket परिषद सरकार की मान्यता प्राप्त हुई। बहुत संघर्ष और कड़ी मेहनत के बाद भारत ने 1995 में न्यूजीलैंड Cricket के शताब्दी समारोह में अपनी पहली एक दिवसीय श्रृंखला जीती और यह देश में महिला Cricket के लिए एक बड़ा मनोबल बढ़ाने वाला था। टीम को एक दिवसीय Cricket में अपनी पहचान बनाने में 17 साल लग गए। शांता रंगास्वामी, डायना एडुलजी, सुधा शाह और संध्या अग्रवाल जैसे कुछ खिलाड़ियों ने बड़ा योगदान दिया और खेल को प्रभावित किया। भारत सरकार ने इन चारों को प्रतिष्ठित अर्जुन पुरस्कार देकर महिला क्रिकेटरों के योगदान को मान्यता दी। शांता अंतर्राष्ट्रीय Cricket में शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर थी, जबकि संध्या अग्रवाल ने 1986 में इंग्लैंड में एक Test मैच में एक पारी में 190 रन बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया था। इनके अलावा नीतू डेविड ने 1995 में इंग्लैंड के खिलाफ 853 रन बनाए थे। 96 एक Test मैच की पारी में रिकॉर्ड गेंदबाजी का प्रयास था। चूँकि हम भारतीय महिला Cricket के इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ खेल के अग्रदूतों पर प्रकाश डाला है। 1978 के विश्व कप में एक भी मैच नहीं जीतने से लेकर 2005 और 2017 में फाइनल में पहुँचने से लेकर 2070 के दशक में एक छोटी सी भीड़ को आकर्षित करने के लिए पचासी हज़ार से अधिक दर्शकों को आकर्षित करने तक भारतीय महिला Cricket टीम ने स्पष्ट रूप से एक लंबा सफ़र तय किया है।